नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। लाल डायरी, तीन पन्ने लाल डायरी के खुल चुके हैं। Rajasthan की बात करूंगी आज, और देखिए Rajendra Gudha जी की बात होगी, प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है, लाल डायरी के तीन पन्नों को खोलकर रख दिया है। कांग्रेस के काले चिट्ठे उसी लाल डायरी में दर्ज हैं। और देखिए इसी लाल डायरी से घबराहट में Rajendra Gudha के साथ मारपीट की गई थी, वीडियोस देखे होंगे आपने और वो खबर पड़ी होगी। Rajendra Gudha के पन्ने को लेकर फाड़ा गया, सदन के पटल पर इसको टेबल नहीं होने दिया जा रहा है। और इस लाल डायरी में Rajasthan के कई ऐसे भ्रष्टाचार की कड़ियां जुड़ी हुई दिखाई दे रही हैं जिससे Ashok Gehlot अब छूते नहीं हैं। और देखिए Ashok Gehlot घबरा गए हैं, अगर लोकसभा चुनाव से पहले ये लाल डायरी का जिक्र हो गया तो कांग्रेस पार्टी की नैया Rajasthan के अंदर डूबने के कगार में पहुंच जाएगी। दर्शकों बहुत बड़ी खबर, Rajendra Gudha ने एक बार फिर से लाल डायरी का जिक्र किया है और आरसीए यानी Rajasthan क्रिकेट एसोसिएशन में हुए लेन देन की खबर सामने आई है। देखिए उन्होंने साफ तौर पर कहा कि Ashok Gehlot के ओएसडी, देखिए उनके जो ओएसडी है जिनका नाम है सौभाग सिंह, उनके बारे में बातचीत की है, उनकी पोल पट्टी खोली है। और वो जो लेन देन है वो पर्यटन विकास निगम के चेयरमैन धर्मेंद्र राठौर के साथ हुई थी और ये पूरी बातचीत की रिकॉर्डिंग है। और इस बातचीत में जो खबर सामने आई, जो जिस तरीके से घोटाले हुए, धोखाधड़ी हुई, उसकी ही कुछ पन्ने लाल डायरी में दर्ज हैं। और देखिए इस लाल डायरी में गुढ़ा ने कह दिया है, डायरी में Rajasthan क्रिकेट एसोसिएशन वाला हिसाब किताब करने की बात कही गई है। बता दें किसके बेटे आरसीए के अध्यक्ष हैं, यानी Rajasthan क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष किसके हैं, वो Ashok Gehlot के बेटे हैं। जी हां, सीएम Ashok Gehlot के जो बेटे हैं दर्शकों, वो आरसीए के अध्यक्ष हैं। और पर्यटन विकास मंत्री और इधर Ashok Gehlot के ओएसडी, इन दोनों के बीच जो भी लेन देन हुई है उसका जिक्र Rajendra Gudha इस डायरी में कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता Shehzad Poonawalla जमकर हमलावर कह रहे हैं कि कांग्रेस को अब लाल डायरी का और वर्जन लाना चाहिए। और देखिए कोई नहीं बच सकता है, भ्रष्टाचार हुआ है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कौन जवाब देगा, पेपर लीक माफियाओं से Rajasthan अछूता नहीं है, इसके साथ साथ अवैध खनन से Rajasthan अछूता नहीं है, इसके साथ साथ जिस तरीके से Rajasthan में घोटाले हैं, महिलाओं के साथ अत्याचार है, दलितों के साथ अत्याचार है, उसकी जवाबदेही आखिर कौन तय करेगा। और देखिए इसी बात को लेकर जमकर भारतीय जनता पार्टी हमलावर बोल रहे हैं BJP प्रवक्ता की Rajendra Gudha के साथ मारपीट की जाती है, Rajendra Gudha की डायरी को लेकर फाड़ दिया जाता है, सीएम Ashok Gehlot उस पर चर्चा नहीं चाहते हैं, कांग्रेस आलाकमान उस पर चर्चा नहीं चाहती है। Ashok Gehlot ने Rajendra Gudha को बर्खास्त कर दिया। खैर, ये स्वाभाविक है, कोई भी पार्टी में अगर कोई बगावत करता है और बगावत इस तरीके से नहीं, पोल पट्टी खोलने की कगार पे आ जाता है तो पार्टी उसको बर्खास्त कर देती है। ये पहला नियम है। और देखिए दर्शकों, यहाँ कहा जा रहा है Shehzad Poonawalla के द्वारा कि क्या गोपाल केसावत पेपर लीक माफिया को नहीं बचा रहे हैं और खनन को नहीं छिपाया गया है। Rajasthan अब इतना भ्रष्टाचार नहीं सहेगा। और इस लाल डायरी में कांग्रेस की कई ऐसे काले कारनामों का जिक्र है जो कि आने वाले समय में कांग्रेस के भ्रष्टाचार को खुले सभा में इसको कहीं ना कहीं जनता को दिखा सकती है। Rajendra Gudha भी चर्चाओं में है। Rajendra Gudha तो कितनी बार ऐसा भी कह चुके हैं कि हो सकता है कि मेरी जान को खतरा हो, जिस तरीके से वो कांग्रेस की पोल पट्टी खोल रहे हैं। ये राजनीति है, राजनीति में देखिए बदले की भावना सभी नेताओं में होती है और आपने देखा होगा राजनीति में कुछ भी जायज है। तो देखिए राजनीति का जिक्र यहाँ हो रहा है। यहाँ पर Rajasthan में अभी चुनाव होने वाले हैं, छह महीने से भी कम का टाइम बचा हुआ है। लोकसभा चुनाव आ गया, सब सर पर है, चुनाव सर पर है और सरगर्मियां तेज है। इस बीच इस तरीके से कृत्य जो हो रहे हैं वो Rajasthan के साथ साथ पूरे कांग्रेस के आला कमान को चिंतित में कर रहे हैं। और देखिए दर्शकों, अब मैं आपको विस्तार से बता देती हूं कि किस तरीके से Rajendra Gudha क्या क्या जिक्र कर चुके हैं। सीएम Ashok Gehlot के बेटे वैभव आरसीए के अध्यक्ष हैं और उस विभाग में सीएम Ashok Gehlot के ओएसडी सौभाग सिंह, पर्यटन विकास निगम के चेयरमैन धर्मेंद्र राठौर के बीच बातचीत का जिक्र किया गया है। मतलब कि इसके साथ ही आपको बता दें कि डायरी में यह तक लिखा गया है कि घर पर राजीव खन्ना और भवान समोता आए, आरसीए चुनाव का हिसाब लिया, भवानी समोता ने ज्यादातर लोगों से बातचीत की है, जो वादा पूरा नहीं किया उन्होंने, और मैंने कहा ये ठीक नहीं है, आप इसे पूरा करो। तो भवानी समोता ने कहा मैं सीपी साहब की जानकारी में डालता हूं, आपको इकतीस जनवरी तक बताता हूं। Rajendra Gudha देखिए पहले भी लाल डायरी का जिक्र कर चुके हैं कि कांग्रेस के किस राष्ट्रीय नेता के पास कितना पैसा है, ये भी इस लाल डायरी में लिखी गई बातें हैं। दर्शकों, आपको याद होगा किस तरीके से सीएम Ashok Gehlot पर Sachin Pilot हमलावर थे। वसुंधरा राजे के साथ जो मिलावट Ashok Gehlot की थी उसका भी जिक्र था। Sachin Pilot ने कहा कि दोनों ने मिलकर घोटाला किया, बचाने की कोशिश की गई है और सीएम Ashok Gehlot की कुर्सी वसुंधरा राजे ने बचाई थी, यही सब बातों का जिक्र था। और देखिए इसी सब बातों को घुमा फिरा कर कहा जा रहा है। उस वक्त भी कहा गया कि अमित शाह का पैसा लौटा दें, ये Rajasthan के कई मंत्री ऐसा बोल चुके हैं। और Sachin Pilot ने कहा था कि BJP का पैसा लौटा दें, अमित शाह का पैसा लौटा दें, नहीं तो वो दबाव बनाएंगे। यानी कि पैसों की लेन देन Rajasthan सरकार के भीतर, Ashok Gehlot सरकार के भीतर हुई है और इसी वजह से लाल डायरी अब खतरे की लाल डायरी बन चुके हैं। देखिए, खतरे का निशान भी लाल होता है और लाल को एक वाइब्रेंट कलर माना जाता है। अब लाल डायरी में क्या है ये Rajasthan के Ashok Gehlot समझ सकते हैं और हो सकता है कि Ashok Gehlot ने अपने आला कमान को इसकी जानकारी दे दी हो कि देखिए लाल डायरी खुलने ना दीजिए सदन में, खुल जाएगी तो सबकी चिंता बढ़ जाएगी और इसी वजह से लाल डायरी को छुपाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन Rajendra Gudha देखिए तत्पर हैं, Rajendra Gudha को दिक्कत हुई है, पार्टी में तवज्जो नहीं मिली और इसी वजह से पार्टी की वो पोल पट्टी खोलते हुए नजर आ रहे हैं कि आखिर कांग्रेस आला कमान चाहती क्या है और किस तरीके से राजनीति में ये काम करते हैं। आगे मैं आपको बता दूं, उन्होंने कहा कि पैसा हर महीने उन नेताओं को दिया जाता था, मतलब Rajasthan के मंत्री पैसों के लेन देन करते हैं, कांग्रेस के मंत्री, और हर मंत्री ये काम करता है और उसी का जिक्र इस लाल डायरी में था। आगे मैं आपको बता दूं कि Ashok Gehlot के खिलाफ ये तक बातें आ गई हैं कि कुछ नेता गहलोत के लिए लॉबिंग करते हैं सोनिया गांधी और rahul gandhi के सामने। Ashok Gehlot की लॉबिंग करके उनकी कुर्सी को बचाई गई थी। और देखिए इसी बात से लगातार लाल डायरी का जो खतरा है, जो खतरे की घंटी है, वो कांग्रेस के दरवाजे पर बज रही है और कांग्रेस आला कमान इसको छिपाने की, इसको मिटाने की, इसके इतिहास को इसके भुलाने की कोशिश कर रही है। और इसी लाल डायरी में Rajendra Gudha ने सभी पन्नों को पढ़कर अभी तक नहीं सुनाया है, केवल तीन पन्ने पढ़े हैं और कोड वर्ड में इन लेन देन की बातें थी, मतलब कुछ कोड वर्ड्स ऐसे थे डायरी में जिसके खिलाफ ये लेन देन थी कांग्रेस नेताओं के खिलाफ, और इसी को Rajendra Gudha ने पढ़कर सुना दिया। अब आपको बता दें कि क्या लिखा जा रहा है Ashok Gehlot के लिए कि साहब कुर्सी पकड़े रहना, हवा की गति तेज हो गई है। यानी कि देखिए BJP ये लिख रही है कि कुर्सी पकड़े रहना, BJP हमलावर है, BJP को अभी वहां पर चुनाव प्रचार प्रसार करना है और देखिए अभी BJP करेगी ही चुनाव जीतना है तो, और इसी वजह से कांग्रेस पार्टी के खिलाफ BJP जमकर हमलावर है, कह रही है कुर्सी पकड़े रहिए, हवा की गति तेज है। आगे मैं आपको बता दूं कि Shehzad Poonawalla ने भी कह दिया हर हिसाब ली जाएगी कांग्रेस सरकार से, कांग्रेस पार्टी में भ्रष्टाचार अगर नहीं हुआ है तो सामने क्यों नहीं खुलने दे रहे हैं लाल डायरी। लाल डायरी का और भाग दो तीन चार पांच सामने जनता के आना चाहिए। देखिए ये पूरी खबर थी, आपकी जो भी राय, लाल डायरी से कांग्रेस क्या डर गई है, जरूर कमेंट बताएं। बहुत शुक्रिया।